Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE के अंदर हम डिटेल में GPAT 2021 EXAM का PAPER ANALYSIS करेंगे और जानेंगे कि ANSWER KEY वगैरह कब आएगी, RESULT DATE क्या रहेगी, as well as CUTOFF कितना हो सकता है इस बार, एंड GPAT 2021 क्लियर करने के बाद SCHOLARSHIP क्या मिलेगी कि जो स्टूडेंट्स क्वालिफाई करेंगे ये EXAM को। तो विस्तार से जानकारी देते हैं आपके VIDEO LECTURE के अंदर और जानेंगे GPAT 2021 के बारे में। तो expert LECTURE BY Amar sir, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PharmaRocks. Thank you for being 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, TEST SERIES and VIDEO LECTURE on app PharmaRocks. Download करिए आप PharmaRocks Android app on Google Play, APPLE iPhone app on App Store. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब जानिए 2021 के अंदर कितने क्वेश्चंस पूछे गए सब्जेक्ट वाइज। तो EXAM आप सभी को पता है कि 27 फरवरी को कंप्लीट हुई अक्रॉस द इंडिया, एंड यहाँ पे जो टेबल है उसके अंदर हम देख सकते हैं कि सब्जेक्ट वाइज कितने क्वेश्चंस आए 2021 की GPAT EXAM के, के अंदर। तो केमिस्ट्री से जो उन्होंने ब्लूप्रिंट दी थी उसके अकॉर्डिंग टू 38 क्वेश्चन ही पूछे गए एंड मैक्सिमम उनके मार्क्स कवर होंगे 152। फार्मास्यूटिक्स से 38, सेम 150 मार्क्स आप स्कोर कर सकते हैं। फार्माकोग्नोसी से 10 क्वेश्चन आए, कॉलोजी से 28, अदर सब्जेक्ट से 11। दूसरी तरह से कॉग्नोसी से आप 40 मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, कॉलोजी से 112 और अदर सब्जेक्ट से 44। और टोटल 125 क्वेश्चंस के हो गए आपके 500 marks of a GPAT EXAM। तो अब रिव्यू देखते हैं कि GPAT 2021 का स्टूडेंट्स रिव्यू क्या कह रहा है। तो overall paper was easy compare to the GPAT 2020, 2019 and 2018। तो स्टूडेंट्स को जब हमने पूछा एग्जाम्स के बारे में तो मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स का कहना ये था कि पेपर जो है वो इजी रहा compare to previous GPAT EXAM की। जो स्टूडेंट रेगुलर प्रिपरेशंस करते हैं और प्रीवियस पेपर सॉल्व करते हैं तो उन्होंने तुरंत ये रिव्यू कर कहा कि 2018, 19 एंड 20 के कंपेयर में 2021 का पेपर था वो काफ़ी इजी रहा उनके लिए। And according to the students GPAT 2021 paper was logical and it's a basic one only. तो बेसिक के ऊपर हम हमेशा आपको कहते हैं कि प्रिपरेशंस करना, तो यही मेन बात है कि जिन लोगों ने बेसिक अच्छे से किया था और थियरी एंड जो इम्पोर्टेंट टेबल्स वगैरह होते हैं, चार्ट्स होते हैं, उसमें से क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए इस बार के भी EXAM के अंदर। एंड 20 से 25 क्वेश्चंस तो ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन थे कि जो आपने जो इम्पोर्टेंट नोट्स वगैरह किए होंगे, पिन पॉइंट्स वगैरह किए होंगे, उसमें से जो है वो पूछे गए थे। तो स्टूडेंट्स रिव्यू ये कहता है कि जिन्होंने प्रॉपर प्रिपरेशंस की थी तो उनके लिए जो पेपर था उनको काफ़ी इजी लगा। अब EXPERT REVIEW की बात करें तो we agree with the students review that the paper was logical and basic funda is become a key role in a paper. कि जो बेसिक फंडा की बात हम, हम हमेशा कहते हैं कि आप जब भी जीपैट वगैरह के EXAM के प्रिपरेशंस करते, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के प्रिपरेशंस करते, तो ज़रूरी होता है कि बेसिक फंडा एंड कॉन्सेप्ट के ऊपर ध्यान रखना। और जिन स्टूडेंट ने ये मंत्र को पकड़ के रखा था कि बेसिक कॉन्सेप्ट ही मुझे करना है, बेसिक फंडा क्लियर करने हैं, तो उनके लिए की रोल रहा पेपर के अंदर और पेपर बन गया उनके लिए इजी। बट जो सेकंड साइड देखे हम कि जो कॉइन के दो साइड होते हैं, उसी तरह से प्रिपरेशंस करने वाला भी दो पार्ट में डिवाइड होते हैं कि एक वर्ग ऐसा है स्टूडेंट्स का कि जो बेसिक के ऊपर फोकस करते हैं, कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करते हैं, और दूसरा जो वर्ग ऐसा है स्टूडेंट्स के अंदर, ऐसा क्लास है कि जो सिर्फ आईएमपी के पीछे भागता है, ओनली इम्पोर्टेंट ही वो करते हैं। इवन उनके थियरी एग्जामिनेशन हो, उनके वाइवा बेस्ड एग्जामिनेशन हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एग्जामिनेशन, ऑलवेज उनका टारगेट आईएमपी रहता है। तो आईएमपी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए ये पेपर जो है उनको टफ लगेगा, बिकॉज कुछ लॉजिकल एंड क्वेश्चंस होते हैं, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। तो जब आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो उन्हीं के लिए ये कुछ क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। बट ओवरऑल हम देखें तो पेपर जो था वो इजी रहा कि जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी बेसिक कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस किया था एंड जो सिर्फ आईएमपी करते हैं उनके लिए पेपर रहा टफ। तो ये खास कि जो स्टूडेंट्स अपकमिंग एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं, GPAT 2022 के लिए कर रहे हैं, 23 के लिए कर रहे हैं, तो उनको ये खास ध्यान रखना चाहिए कि आप अभी से ही बेसिक कॉन्सेप्ट खास करो जो इंपॉर्टेंट टेबल्स वगैरह चार्ट के साथों साथ ज़रूरी रहता है थियरी कॉन्सेप्ट के आपका अच्छे से इंप्रूव करना ना। So chance to increase the cut off by 5 to 10 marks compare to the last year GPAT 2020 cut off. Paper easy था और 2020 के कंपेयर में भी आपको पेपर जो है वो इजी लगा होगा, तो CUTOFF ऑब्वियसली इंक्रीज होगा। तो GPAT 20 के 20 के कंपेयर में ये CUTOFF है इस बार इंक्रीज हो सकता है 5 से 10 मार्क्स जितना। तो ये वाला अब तक का CUTOFF है 2020 तक, तो उसमें आप देखिए कि प्रीवियस ईयर भी हमने बताया था आपको कि 2020 का जो पेपर था वो पुराने GPAT के एग्ज़ाम्स के कंपेयर में रहा था ईजी। उसके कारण आप देखो 163 हाईएस्ट CUTOFF रहा अब तक के GPAT के रिजल्ट एनालिसिस के अंदर, कि जब से एग्ज़ाम 500 मार्क्स का हुआ है तब से हम समझो कि उसका CUTOFF देखिए कि 2013 में 145 रहा था और ये CUTOFF रहते हैं आउट ऑफ 500। ये जितना भी आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जब से एग्ज़ाम ये 500 मार्क्स की हो गई तब से ये CUTOFF एनालिसिस है। तो उसमें आप देखिए कि पेपर जब इजी था तब CUTOFF हाई हुआ और पेपर जब टफ था कि 2017 का पेपर टफ था तो उस वक्त उसका CUTOFF देखिए, 16 का भी पेपर टफ था तो CUTOFF उसका लोअर था, बट जैसे पेपर इजी रहता है तो उस वक्त हाईएस्ट मार्क्स भी इंक्रीज होते हैं, ओवरऑल स्टूडेंट्स अच्छा करते हैं, तो उस वक्त CUTOFF जो है वो ऊपर जाती है। और इस बार भी ऐसा ही है कि CUTOFF जो है वो इंक्रीज होगा। तो एक्सपेक्टेड CUTOFF हम देखें तो जनरल कैटेगरी के लिए ये हो सकता है 165 से लेकर 175, ओबीसी एंड एनसीएल का देखें तो 130 से लेकर 140 के बीच में रह सकता है। शेड्यूल कास्ट के स्टूडेंट के लिए 100 से 110, शेड्यूल ट्राइब के लिए 19 से 100 एंड इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है कि जिसको हम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कहते हैं, तो 110 से लेकर 120 के बीच में उनका CUTOFF जो है वो इस बार हो सकता है GPAT 2021 EXAM का। तो अब बात करें कि जो रिकॉर्डेड रिस्पॉन्सेस है कि जिन लोगों ने EXAM दिया है इस बार का, तो उनको कब ये रिकॉर्डेड रिस्पॉन्सेज वगैरह उनको देखने को मिलेंगे। तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है GPAT के उनके ऑफिशियल वेबसाइट gpat dot N T A dot N I C dot in, उसके ऊपर जो आपके रिस्पॉन्सेज है कि आपने कौन से रिस्पॉन्सेज उस बार, उस बार सबमिट किए थे विथ क्वेश्चन पेपर, आपको देखने को मिलेगा GPAT की वेबसाइट के ऊपर ही। And the recorded responses are likely to be display for two to three days, मतलब कि जिस दिन वो अपलोड होगा उसके बाद दो या तीन दिन तक आपको वो रिस्पॉन्सेज वहाँ पे देखने को मिलेंगे और साथ ही आपकी रिलीज़ होगी PROVISIONAL ANSWER KEY। तो ये कब होता है? तो विद इन वन वीक। तो वन वीक ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे जो ANSWER KEY और as well as question paper with recorded responses upload हो जाता है। तो वो आपको किस तरह से चेक करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप GPAT का ऑफिशियल वेबसाइट का जो है वो पेज दे सकते हैं। तो अभी यहाँ पे डाउनलोड एडमिट कार्ड वाला ही ऑप्शन यहाँ पे आप देख सकते हैं और नीचे लॉगिन फॉर GPAT 2021 है।
तो डाउनलोड एडमिट कार्ड है, वहीं पे यहाँ पे एक और टैब आ जाएगा और वहाँ पे लिखा होगा कि जीपेट क्वेश्चंस पेपर आप डाउनलोड कर सकते हैं, अपना रिस्पॉन्स देख सकते हैं एज वेल एज वहाँ पे PROVISIONAL ANSWER KEY का भी ऑप्शन आ जाएगा। तो रेगुलरली आपको यही वेबसाइट जो है वो विजिट करती रहनी है और साथ ही हम भी आपको नोटिफिकेशन प्रोवाइड कर देंगे कि जब ये यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ जाती है। तो रेगुलरली आप पेज रिफ्रेश वगैरह करके भी चेक करते रहना कि जिससे आपको पता चले कि कब ये इन्फॉर्मेशंस यहाँ पे अपलोड होती है। तो विद इन वन वीक में हो जाती है। तो 28 को EXAM हुई थी तो अब एक आध वीक के अंदर वो अपलोड हो जाएगा। तो रिकॉर्डेड जो रिस्पॉन्सेज है आपको विद इन वन वीक के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो अब जल्दी से उसके रिकॉर्डेड रिस्पॉन्सेज देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ जो PROVISIONAL ANSWER KEY होती है वो भी आ जाएगी और उसमें समझो कि आपको कोई डाउट वगैरह है तो आंसर की को आप चैलेंज भी कर पाओगे कि जैसे ही ये PROVISIONAL ANSWER KEY आएगी तो उसको आपको चैलेंज करने के लिए वो कुछ टाइम देंगे और चैलेंज करने की जो फ़ी होती है वो नॉन रिफंडेबल रहता है, ऑनलाइन पेमेंट और रुपीज़ वन थाउजेंड पर क्वेश्चन। कि अगर आपको कोई क्वेश्चंस के ऊपर क्वेरी है, डाउट है, तो आप आंसर की को विथ रेफरेंसेस के साथ जो है वो क्लेम कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं और वो सेम प्रोसेस आपको यही वेबसाइट के ऊपर फॉलो करने हैं after the release of PROVISIONAL ANSWER KEY as well as the question paper of GPAT 2021 examination. PROVISIONAL ANSWER KEY are likely to be display for two to three days. दो से तीन दिन तक वो रहेगा, तो आपको जैसे ही वो आती है तुरंत डाउनलोड करके चेक कर लेना होता है and same it will be display within the one week of examination. और जैसे ही ये PROVISIONAL ANSWER KEY के बाद सब कुछ क्लियर हो जाता है तो फाइनल आंसर की आती है और फाइनल आंसर की आने में मिनिमम पंद्रह से बीस दिन जितने लग जाते हैं आफ्टर द एग्जामिनेशन और उसके चार पाँच दिन के बाद रिजल्ट जो है वो आपका डिक्लेयर हो जाता है। तो एक्सपेक्टेडली हम देखें तो GPAT EXAM की जो RESULT DATE है वो एटलीस्ट रह सकती है ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव मार्च के बीच में जो आपका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर हो सकता है। अब बात करें SCHOLARSHIP की कि जो स्टूडेंट जीपेट का ये EXAM क्वालिफाई करेंगे उनको SCHOLARSHIP कितनी मिलेगी, तो जितने भी जीपेट क्वालिफाई स्टूडेंट होंगे इस बार वो सभी को बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ SCHOLARSHIP मिलेगी कि जब वो पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज के अंदर एडमिशन लेंगे, मतलब कि एम फार्म के मार्क के अंदर एडमिशन लेंगे तो ही उनको SCHOLARSHIP मिलती है। ऐसा नहीं कि आप क्वालिफाई करके फिर एडमिशन नहीं, नहीं लेते तो आपको SCHOLARSHIP नहीं मिलेगी, ज़रूर से आपको एडमिशन जो है वो लेना रहता है। And full time GPAT qualified student, ऐसा नहीं कि आप पार्ट टाइम करते हैं, जो स्टूडेंट्स को फुल टाइम करना है एम फार्मा तो उनके लिए ही ये SCHOLARSHIP जो है वो रहती है कि full time GPAT qualified students are admitted to Master of Pharmacy courses in AICTE approval institute and AICTE approval university and department. कि आपको ये खास ज़रूरी है कि आप जहाँ पे एडमिशन लेते हैं वो AICTE approval होनी ज़रूरी है, तो ही आप एलिजिबल बनेंगे SCHOLARSHIP के लिए। तो GPAT का जो क्वालिफिकेशन है वो सिर्फ AICTE institute के लिए ही वैलिड है, बिकॉज ये जो SCHOLARSHIP है वो आपको AICTE देता है। तो ज़रूरी ये है कि आप ऐसे इंस्टीट्यूट्स के अंदर एडमिशन लेके जो AICTE approval है, तो एडमिशन के दौरान भी आपको ये खास ध्यान रखना होता है कि आपके इंस्टीट्यूट AICTE approval है या नहीं, और वो भी आपको ज़रूर से पूछ लेना चाहिए कि GPAT qualified को वो SCHOLARSHIP वगैरह देते हैं या नहीं। तो ये था GPAT EXAM का SCHOLARSHIP. सो जैसे ही रिजल्ट आएगा हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। Never lose your hope, good luck and all the best for your result. Keep moving for the success and keep the learning. Never lose hope, tomorrow could be the day you have been waiting for. So just relax है, ये जैसा भी आपका PAPER गया है, अब जो भी अगला दिन आएगा वो आपके लिए बेस्ट ही आएगा और जो भी होगा वो काफ़ी अच्छे के लिए ही होगा आपके लिए। So good luck and all the best for your result, answer keys and for the further success in your life. So PHARMAROCKS के व्हाट्सएप ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हैं। ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है 9426180836। Thank you for watching the video. Like, share and subscribe the channel. Press the bell icon and join the PHARMAROCKS for such more pharma educational videos. Good luck and all the best.